अभ्यास बानवे। महोदय, जिस वक्त संविधान की मरम्मत की जा रही थी, उस समय भी हम लोगों ने जनता को बतलाया था कि यह सरकार सत्ता की भूखी है और वह सत्ता को हथियाना चाहती है। वह उस सत्ता का उपयोग हिंदुस्तान की गरीब जनता के लिए नहीं करना चाहती है, बल्कि उन लोगों के लिए करना चाहती है जिनका स्वार्थ उसके ज़रिए पूरा होता है। और उसका एक नमूना यह बिल है। जिस समय सेलेक्ट कमेटी में इस बिल पर बहस हो रही थी तो उस समय भी सदस्यों ने सरकार से कहा कि वह मुआवजा देने जा रही है, उसका क्या आधार होगा। लेकिन भारत सरकार ने कभी भी इस बात की परवाह नहीं की कि वह इस बात को बतलाए। जहाँ प्रजातंत्र है वहाँ तो प्रजातंत्र का मतलब यह होता है कि सरकार सारी संसद के प्रति जिम्मेदार होती है और वह सारी बातों को समझती है कि वह क्या कर रही है, वह ठीक काम कर रही है। इस चीज़ को संसद के एक एक सदस्य को समझना चाहिए, चाहे राय सदस्यों की भिन्न भिन्न क्यों ना हो। पैराग्राफ चेंज। जहाँ तक राष्ट्रीयकरण करने की बात है, यह तो कार्य ठीक है, लेकिन जहाँ तक मुआवजे देने की बात है, उसने न सेलेक्ट कमेटी में इस चीज़ को बतलाया और न आज वह बतलाना चाहती है। इसके पीछे कारण यह है कि सरकार स्वयं समझती है कि वह जो कुछ कर रही है वह गलत कार्य कर रही है और अपनी गलती को अपने मुँह से कबूल करना नहीं चाहती है। यही कारण है कि वह मुआवजे का आधार नहीं बतला रही है, क्योंकि वह समझती है कि हमारा बहुमत है और हम जो कुछ चाहेंगे करा लेंगे।
कृष्णकांत जी जो कांग्रेस पार्टी के सदस्य हैं, वे भी कहते हैं कि यह जो बिल लाया गया है, यह गलत तरीके से लाया गया है। वह इस विधेयक को नामंजूर कर देना चाहते हैं, लेकिन वे कहते हैं कि हम लोग लाचार हैं क्योंकि हमारे ऊपर व्हिप की जगह वजह से भार आ जाता है कि हम इस बिल के संबंध में अपना मत दे। इस तरह से सरकार इस बिल को पास कराना चाहती है ताकि वह कह सके कि वह बिल भारी बहुमत से पास हुआ है। लेकिन सरकार उन सदस्यों की भावनाओं को नहीं समझ पा रही है जो इस बिल का अपने मन से विरोध करते हैं, लेकिन वे अपने मुँह से इस चीज़ को नहीं कह सकते हैं क्योंकि उनके सामने व्हिप है। आज जो भी विरोध करते हैं और अपने मन की बात कहते हैं, वे भी व्हिप के कारण जब मत देने का समय आता है तो सरकार के पक्ष में मत देते हैं। तो आज कांग्रेस का जो एकाधिकार है उसको अपने हाथ में रखना चाहती है ताकि उससे जिस तरह से चाहे काम में ला सके। पैरा चेंज। जहाँ तक किसी पार्टी को सत्ता मिलने का सवाल आता है, वह ठीक बात है कि उसे इंतजाम चलाने के लिए सत्ता मिलनी चाहिए, लेकिन कोई पार्टी सत्ता का।